नमस्कार, मैं हूं अमिता पंकज और आप देख रहे हैं Rajsatta Express. TMC leader mahua moitra आज एक बड़ा नाम बन चुकी हैं। वो न सिर्फ नेशनल बल्कि इंटरनेशनल लेवल पर काफ़ी बड़ा नाम बन रही हैं और आजकल उनकी चर्चा चारों तरफ है। फ्राइडे को वो पार्लियामेंट से एक्सपेल कर दी गई। उनके ऊपर कैश फॉर क्वेरी का एलिगेशन था और अब बहुत सारे सवाल उनके भविष्य को लेकर उठ रहे हैं। सबसे पहला, क्या महुआ मोइत्रा की सांसदी तो गई है, क्या अब वो जेल जा सकती हैं? और क्या महुआ मोइत्रा भविष्य में चुनाव लड़ पाएंगी या भविष्य में उनके चुनाव लड़ने पर पाबंदी लगा दी जाएगी? क्या बीजेपी ने जल्दबाजी में निर्णय लिया है, उनको पूरा अपना पक्ष रखने का मौका नहीं दिया गया? क्या पार्लियामेंट कोर्ट की तरह से काम कर रही है? वो बिना सुने, बिना उनको मौका दिए सिर्फ उसने सीधे सीधे अपना डिसीजन सुना दिया। इस तरह के आरोप लग रहे हैं और ये मुद्दा काफी बड़ा बन रहा है और चारों तरफ इसकी चर्चा चल रही है। और महुआ मोइत्रा का भी कहना है कि उनको अपना पक्ष रखने का मौका नहीं दिया गया। उन्होंने बार बार कहा उनको दर्शन हीरानंदानी और जय आनंद देहदराई के साथ में क्रॉस एग्जामिन उनको उनका करने दिया जाए, परंतु उसका मौका जो एथिक्स कमेटी थी उसने उनको नहीं दिया। और इसके साथ ही साथ बहुत सारा जो विपक्ष है, इंडियन अलायंस है, वो पूरा महुआ मोइत्रा के साथ में खड़ा हुआ है और वो कह रहा है कि जो बीजेपी है वो एक तानाशाह का रोल इस समय निभा रही है, क्योंकि बहुमत में है और वो जो चाहे वो मनमानी कर रही है। इस तरह की चीजें बीजेपी के आचरण को लेकर विपक्ष द्वारा उनके ऊपर एलिगेशन लगाया जा रहा है। तो अब यहाँ पर सबसे पहला सवाल उठता है कि क्या है कैश फॉर क्वेरी केस। पंद्रह अक्टूबर को निशिकांत दुबे ने एक आरोप लगाया था, उन्होंने उसकी कंप्लेंट की थी पार्लियामेंट में कि महुआ मोइत्रा के ऊपर ये आरोप उनके जो बॉयफ्रेंड हैं एक्स जय आनंद राय ने सीबीआई कंप्लेंट में लगाया है कि उन्होंने जो पार्लियामेंट में साठ क्वेश्चन पूछे थे उनमें से इक्यावन क्वेश्चन जो थे उन्होंने हीरा दर्शन नंदानी के कहने पर पूछे थे, जिससे कि जो गौतम अडानी हैं देश के टॉप मोस्ट बिजनेसमैन, उनकी और प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी की छवि को धूमिल करने के लिए इस तरह के जो स्टेप थे वो उठाए गए थे। और लगातार महुआ मोइत्रा अडानी और पीएम मोदी की छवि को कहते धूमिल करने की कोशिश कर रही हैं, उनके ऊपर इस तरह के आरोप लगा रही हैं जिससे कि जनता के बीच में उनकी छवि और उनके फेथ में जो जनता का उनके ऊपर ट्रस्ट है उसमें कमी आए, और इस तरह का आचरण उनका लगातार है। और ये सारी चीजें उनके ऊपर आरोप लगाई जा रही हैं। और महुआ मोइत्रा जो है, महुआ मोइत्रा पहली बार दो हज़ार उन्नीस में पार्लियामेंट आई थी अपनी जो कॉन्स्टिट्यूएंसी है वहां से जीत कर। और ऐसा भी कहा जा रहा है कि महुआ मोइत्रा ने दो हज़ार उन्नीस से लेकर दो 2023 तक करीब सैंतीस विदेशी यात्रा की है, जिसमें कि हीरा जो नंदानी है उन्होंने उसको स्पॉन्सर किया था और वो उन्हें लगातार महंगे गिफ्ट देते हैं और इसके बदले में जो महुआ मोइत्रा हैं उन्होंने अपना जो पार्लियामेंट का लॉगिन आईडी और पासवर्ड है वो भी उनके साथ में शेयर किया था और वो उनके बिहाफ पर दुबई में बैठकर जो क्वेश्चन थे वो पूछते थे और वो उनको ड्राफ्ट करके पोस्ट करते थे उनके जो कहते हैं अकाउंट से। तो इस तरह के एलिगेशन जो थे उनके ऊपर लगाए गए थे और जो उनके एक्स बॉयफ्रेंड है उनके द्वारा लगाए गए थे, उनके द्वारा एक सीबीआई में जो कंप्लेंट की गई है वो भी कहते की गई है। और इस सारी चीज़ों को के चलते हुए जो कहते पार्लियामेंट के अध्यक्ष हैं ओम बिरला, उन्होंने ये कंप्लेंट को एथिक्स कमेटी के पास में फॉरवर्ड किया था और एथिक्स कमेटी ने इसकी लंबी चौड़ी छानबीन की, जांच की। उन्होंने आनंद देहदराई को बुला के उनके साथ में पूछताछ की थी, निशिकांत दुबे को बुला के उनसे सारी चीज़ों को पूछताछ की थी। इसके बाद में उन्होंने mahua moitra को भी चांस दिया था। mahua moitra को अपना पूरा पक्ष रखने के लिए उन्होंने बुलाया था और उनसे काफ़ी सवाल पूछे थे, परंतु कुछ सवालों के जवाब कहते mahua moitra ने दिए और उसके बाद में जब उनसे सवाल किए जाने लगे, उन्होंने क्या गिफ्ट लिए हैं, उन्होंने लॉगिन आईडी क्यों शेयर की, जब तीखे सवाल इस तरह से पूछे जाने लगे तब mahua moitra वहां से सवालों के जवाब दिए बिना वहां से उठ के चली आई थी। और उन्होंने एलिगेशन लगाया था कि उनके कैरेक्टर को लेकर और उनके साथ में जो कहते हैं जो एथिक्स कमेटी थी उसने बहुत कहते हैं बुरी तरह से उनको ट्रीट किया। एक तरह से उन्होंने आरोप लगाया था कि उनका चीरहरण किया गया है एक महिला के साथ में, इस तरह से उनसे पूछताछ की गई, उनके पर्सनल जो कहते हैं रिलेशन थे लोगों के साथ में उस पर पूछताछ की गई, उस पर उनसे सवाल किए गए जो कि बिल्कुल गैर जिम्मेदाराना व्यवहार था कहते हैं एथिक्स कमेटी का और उन्हें इस तरह का व्यवहार नहीं करना चाहिए था। और ये सारी चीज़ों के बाद में एथिक्स जो एथिक्स कमेटी है उसने अपनी छानबीन की थी, उसने उनके जो लॉगिन पासवर्ड है उसकी भी पूरी छानबीन की, तो लगभग सैंतालीस बार जो था वो उनका जो ईमेल आईडी है वो बाहर से विदेशों से या तीन चार जगह से लॉगिन की गई थी। वो सारे प्रूफ भी पार्लियामेंट के पास में उनके आए। उसके बाद में पार्लियामेंट ने ये सारी चीज़ों को देखते हुए और गंभीरता को देखते हुए पार्लियामेंट की सुरक्षा के लिए और नेशनल सिक्योरिटी का यहाँ पर सवाल था, इन सारी चीज़ों को और अनैतिक आचरण मानते हुए जो mahua moitra हैं उनको फ्राइडे को एक्सपेल कर दिया गया। और एक्सपेल होने के बाद में ये मुद्दा जो था काफ़ी बड़ा बना और विपक्ष ने इसके ऊपर तीखा प्रहार किया और बाहर निकलकर प्रदर्शन भी किया। और उनके इस तरह के प्रदर्शन में जो टॉप मोस्ट लीडर्स थे इंडियन अलायंस के, यानी कि कहते हैं यहाँ तक कि सोनिया गांधी जिनका भी स्वास्थ्य सही नहीं चल रहा है, वो भी mahua moitra का साथ देने के लिए उनके साथ में लगातार खड़ी रही थी। और उनकी पार्टी की जो नेता है ममता बनर्जी, ममता बनर्जी अब तक तो खुल के साफ साथ नहीं आ रही थी महुआ मोइत्रा के। पर जहाँ उन्होंने देखा कि सोनिया गांधी और बड़े-बड़े लीडर्स उनके साथ में खड़े हुए हैं और ये जो मुद्दा है कहीं ऐसा ना हो कि कांग्रेस उस मुद्दे को अपने पास में ले जाए और उसको सक्सेस मिल जाए, तो उन्होंने महुआ मोइत्रा का खुलकर साथ दिया और उन्होंने कहा कि बीजेपी ने, क्योंकि वो बहुमत में है, उन्होंने अपनी मनमानी की है और एक महिला के साथ में इस तरह का व्यवहार किया जो कि जनता उनको कहते बिल्कुल भी माफ नहीं करेगी और जनता ये सारी चीजें देख रही है और लोकसभा के इलेक्शन में जनता उनके खिलाफ एक्शन लेगी, क्योंकि जनता जनार्दन ही उन्हें कहते बहुमत से जिता के यहाँ तक भेजा है उसने और वही उनको इस चीज़ का कहते जवाब देगी और वो उसको सत्ता से बाहर निकालेगी। तो इस तरह की चीज़ें काफ़ी चल रही हैं और जो इस तरह के एलिगेशन भी थे और जो जिस तरह के सवाल भी उठ रहे हैं कि क्या अब क्या होगा, नेक्स्ट अब क्या होगा, क्या सीबीआई की इंक्वायरी होगी महुआ मोइत्रा के पास में, क्या महुआ मोइत्रा को गिरफ्तार किया जा सकता है, क्या mahua moitra की सांसदी वापस आएगी, क्या महुआ मोइत्रा इसको चैलेंज करने के लिए सुप्रीम कोर्ट भी जा सकती हैं। तो महुआ मोइत्रा के पास में इसमें कहते चांसेस हैं कि वो पार्लियामेंट के पास में जाकर उससे रिव्यू की रिक्वेस्ट कर सकती हैं कि उसको एक बार से फिर से रिव्यू किया जाए। और दूसरा mahua moitra के पास में ये राइट है कि वो कहते हैं हाई कोर्ट में जाकर कहते कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल 226 के तहत उसके उसको चैलेंज कर सकती हैं। और इसी तरह से वो सुप्रीम कोर्ट में कॉन्स्टिट्यूशन कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 32 के तहत इस को जो कहते पार्लियामेंट की प्रक्रिया है इसको चैलेंज कर सकती हैं। परंतु उसको चैलेंज करने के लिए जो उसके आधार हैं वो होने चाहिए, या तो अनकॉन्स्टिट्यूशनलिटी और उसमें हो और इलीगैलिटी हो और डिनाइल ऑफ नेचुरल जस्टिस की एब्सेंस में अगर ये सारी चीजें उसमें हैं तो इसको सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया जा सकता है। जैसे कि 2007 का एक राजा नाम का केस है जिसमें कहा गया कि सुप्रीम कोर्ट को पावर है कि वो अपना कहते जुडिशल रिव्यू कर सकती है इसका, और इसके साथ ही साथ जो मेंबर को एक्सपेल किया गया है उसके पास में राइट अपने जो है उसके एक्सरसाइज करने का अधिकार है। और जहां तक जेल का सवाल है तो जब तक आ, मामला आ, सा, साबित ना हो और उसको कोर्ट से दो साल की सजा ना दे दी गई हो तब तक वो चुनाव कहते लड़ने के लिए उसको प्रतिबंधित नहीं किया जा सकता। कोर्ट से उसको सजा मिल जाती है दो साल तक की, तभी उसको चुनाव लड़ने के लिए प्रतिबंध किया जा सकता प्रतिबंधित किया जा सकता है। अदरवाइज उसके पास में अधिकार है कि वो अपना कहते हैं चुनाव लड़ सकता है। और वो अभी क्योंकि लोकसभा के इलेक्शन में भी काफी कम समय बचा है तो अच्छा यही रहेगा, क्योंकि कोर्ट की जो प्रोसीडिंग्स है उसमें काफी टाइम लग जाता है और काफी लंबा समय के बाद में उसके ऊपर जजमेंट कोई आएगा। तो अच्छा है कि चार महीने बाद अगर वो कहते हैं चार पांच महीने में लोकसभा के इलेक्शन है तो वो अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी में जाकर अपना इलेक्शन लड़े सही से, और इलेक्शन लड़ने के बाद में अगर वो वहां से कहते हैं जीत के आती हैं तो ये उनके लिए भी एक बड़ी अच्छी वो होगा, उनके राजनीतिक ग्राफ में भी काफी फर्क आएगा, उन, उनका राजनीतिक ग्राफ बढ़ेगा। और इसके साथ ही जो उनका अपना कद है वो भी काफ़ी बड़ा बन जाएगा और वो वापस पार्लियामेंट आ पाएंगी। उसके साथ ही अगर हम कहें कि इस तरह के मैटर पक्षपातपूर्ण व्यवहार किया गया है कहते हैं पार्लियामेंट ने, तो ऐसा नहीं है। कहते हैं जो उसके अध्यक्ष ने वही सारी चीज़ों को फॉलो किया था जो उसके पास्ट अध्यक्ष ने फॉलो किया है। तो इस तरह की सारी चीज़ों को देखते हुए 2005 में भी 11 एमपी को एक्सपेल किया गया था और उस समय जो थी जो कांग्रेस की सरकार थी और उसने सिर्फ 12 दिन का उनको समय दिया गया था, सारी कार्रवाई में सिर्फ 12 दिन का समय मिला था और उनके ऊपर एफआईआर हुई थी, उनके ऊपर क्रिमिनल चार्जेस जो थे वो लगे थे, उसके बाद में चार्जेस उनके ऊपर फ्रेम हुए थे और अब जो उनके ऊपर क्रिमिनल केसेस चल रहे हैं जो वो आज तक उस केसेस को अपने लड़ रहे हैं। तो इन तरह सारी चीज़ें हैं जो कि पार्लियामेंट को अपनी सुरक्षा के लिए, अपनी नेशनल सिक्योरिटी के लिए, अपनी जो पार्लियामेंट है उसको साफ सुथरा रखने के लिए ऐसे स्टेप उठाने की ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि वो अगर इस तरह की चीज़ें नहीं करेंगे तो जो एमपी और एमएलए अपना मनमाना व्यवहार करके अपने डोमिनेट करते रहेंगे पार्लियामेंट को। तो इसलिए उनके ऊपर एक तरह का प्रतिबंध और इस तरह की चीज़ें लगाई जानी आवश्यक है ताकि भविष्य में वो इस तरह के ना करें। और क्योंकि इसमें क्रिमिनल इंटेंट की क्रिमिनल इंटेंट भी है तो उसकी भी जांच होनी चाहिए। इसके साथ साथ इंटेंस लीगल इंक्वायरी भी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया द्वारा की जानी चाहिए, जिसमें सीबीआई की जांच है कि उन्होंने अपना जो था पासवर्ड वो किया और उसके साथ में उन्होंने कहते हैं उसके बदले में, क्वेश्चंस के बदले में उन्होंने जो कैश लिया है और जो महंगे गिफ्ट्स लिए हैं, और ईडी का भी इसमें मनी ट्रेल देखना पड़ेगा क्योंकि इसमें करोड़ों रुपए की बात कही जा रही है। और जहाँ पर नेशनल सिक्योरिटी को थ्रेड है क्योंकि उनका जो लॉगिन आईडी है वो विदेशों में जाके लॉगिन हुआ और जिससे कि नेशनल सिक्योरिटी का भी एक बड़ा सवाल उठा है। तो यहाँ पर एनआईए भी इसमें इसके में आके छानबीन कर सकता है। और एक तरह से देखा जाए तो महुआ मोइत्रा इस समय तो समस्या के घेरे में घिरी हुई है, उनके ऊपर एक बड़ा बड़ी कहते हैं समस्या छाई हुई है और इस तरह की छानबीन में काफ़ी समय भी लगेगा और सारी चीज़ें जब तय होंगी तो तय होंगी, लेकिन अभी तो जो महुआ मोइत्रा है उनके ऊपर प्रश्न चिन्ह लगा है उनके अनैतिक आचरण को लेकर और उनका ऊपर जो आरोप है वो भी देखा जाए एक तरह से सिद्ध हुए हैं, क्योंकि दर्शन हीरानंदानी ने भी एफिडेविट में कहा कि उन्होंने मुझसे समय समय पर मांग की और वो मुझे डोमिनेट करने की कोशिश करती थी और मुझसे फेवर कई बार मांगती थी और कई बार मैं चाह कर भी मना नहीं कर पाता क्योंकि उससे मुझे बिजनेस बेनिफिट था, इसलिए मैं कई बार उनकी चीज़ों को हाँ कर लेता था। और जब दर्शन हीरानंदानी ने एफिडेविट देकर सारी चीज़ों को लिया है, उन्होंने इसे अपना पर्सनल मिस्टेक माना है। उन्होंने कहा ये मेरा एक पर्सनल मिस्टेक है, मेरे द्वारा हुई है, जिसके कारण मेरी फैमिली को और मेरे एम्प्लॉय हैं उनको इस तरह से कहते हैं ह्यूमिलिएट होना पड़ा मेरी वजह से। तो उस तरह के उनका गिल्ट है और उन्होंने चीज़ों को जब स्वीकार किया है और उन्होंने जब सारी चीज़ें गिफ्ट दिए हैं और बाकी सारी चीज़ें भी की है तो हो सकता है उनके पास में प्रूफ भी है। तो अगर महुआ मोइत्रा सुप्रीम कोर्ट में जाती हैं और वहाँ पर अगर दर्शन हीरानंदानी उनको सारे एविडेंस दे देते हैं तो यहाँ पर उनके ऊपर बड़ा इशू भी हो सकता है और उनके ऊपर इंक्वायरी भी हो सकती है और उन्हें जेल भी हो सकती है। तो इन सारी चीज़ों को देखते हुए यही हम प्रे करेंगे कि जो महुआ मोइत्रा है वो अपने चीज़ों में इस तरह का उनका जो अनैतिक आचरण का आरोप लगा है वो आरोप ना हो, वो साफ सुथरी छवि अगर उनकी है तो वो साफ सुथरी छवि निकले, परंतु आप अपनी छवि को साफ करने के लिए जोर जोर से बोलना शुरू कर दें या आप प्रेस कॉन्फ्रेंस प्रेस कॉन्फ्रेंस करके अपनी सफाई देना शुरू कर दें या आप ट्विटर के थ्रू वहाँ पर ट्वीट कर करके अपनी सफाई दें, तो वो सब सारी चीज़ें बेकार हैं, क्योंकि ये सारी चीज़ों के जो खुद को उन्होंने इनोसेंट साबित करने के लिए सारी प्रक्रिया को जो है उसको मानना पड़ेगा और उसमें अपना जो है कहते हैं साथ देना पड़ेगा उनको सारी छानबीन में और सारी चीज़ों में, ताकि वो निर्दोष साबित हो और इस तरह के जो सवाल उठ रहे हैं उन पर ना उठे। इस तरह के न्यूज़ हम आपको अवगत कराते रहेंगे और आपको अगर हमारा वीडियो पसंद आया तो आप इसको लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। और हमें आप लिखिए आप किस टॉपिक पे हम हमारे साथ में डिस्कशन करना चाहते हैं या हम टॉक विद एक्सपर्ट में आपके किस टॉपिक पर किस कहते हैं फील्ड से किसी को लेके आए ताकि वो आपकी समस्या को सुने और आपको समाधान दे। धन्यवाद।